Hello students, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard 11 subject physics chapter number 6 work energy and power को आगे बढ़ाते हैं। तो आज का टॉपिक है कोलिजन इन वन डायमेंशन। ठीक है, तो यहाँ पे दो टाइप आपको पढ़ने हैं। एक है completely inelastic collision. Completely inelastic collision की हमने डेफिनेशन ऑलरेडी पढ़ ली है। यहाँ पे देखो दो ऑब्जेक्ट है, उनके बीच में कोलिजन हो रहा है। आफ्टर कोलिजन दोनों जो, अ, ऑब्जेक्ट है वो एक सिंगल ऑब्जेक्ट बन के, मतलब एक दूसरे के साथ जुड़ के एक ही वेलोसिटी से आगे बढ़ रहे हैं। <clears throat> ठीक है, तो ये है कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन और उसके बाद यहाँ पे आएगा इलास्टिक कोलिजन। ठीक है, तो यहाँ पे law of conservation of momentum आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो अप्लाई कर देते हैं। Law of conservation of momentum. तो law of conservation of momentum apply करो तो जो टोटल इनिशियल मोमेंटम है equal to total final momentum होना चाहिए। अब इनिशियल मोमेंटम क्या है, तो मास इंटू वेलोसिटी करो तो यहाँ पे एम वन यू वन, यहाँ पे ज़ीरो, और यहाँ पे दोनों मास को कंबाइन कर दो M one plus M two into final velocity V. तो इक्वेशन कुछ इस तरह बनेगा, M one U one plus zero equal to M one plus M two into final velocity V. तो यहाँ से हमें फाइनल वेलोसिटी वी मिल जाएगी M one upon M one plus M two into U one. ठीक है, एक ऑब्जेक्ट ट्रैवलिंग था और दूसरा ऑब्जेक्ट है वो एट रेस्ट है। <clears throat> ठीक है, यहाँ पे टेक्स्ट बुक में हमें जैसे दिया हुआ है वैसे ही हम यहाँ पे डेरिवेशन कर रहे हैं, क्योंकि जो स्कूल एग्जाम्स हैं उनके लिए ये ज़रूरी है। ठीक है, जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करोगे तब यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट भी मूविंग होगा, ये ऑब्जेक्ट भी मूविंग हो सकता है, मतलब यहाँ पे यू टू भी वेलोसिटी आपको नॉन ज़ीरो मिल सकती है। ओके, तो ये एक वेलोसिटी का हमें एक इक्वेशन मिल गया फाइनल वेलोसिटी का, तो इक्वेशन नंबर 1 नाम दे देते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे जैसे हमने डिस्कस किया था ये इन इलास्टिक कोलिजन है, मतलब यहाँ पे law of conservation of kinetic energy follow नहीं होगा, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है, काइनेटिक एनर्जी यहाँ पे थोड़ी बहुत लॉस हो रही है। तो यहाँ पे लॉस इन काइनेटिक एनर्जी हम कंपेयर सॉरी कैलकुलेट कर सकते हैं, लॉस इन काइनेटिक एनर्जी।
ठीक है, <clears throat> चलो loss in kinetic energy delta K. अब देखो डेल्टा के हम जनरली क्या लेते हैं, final kinetic energy minus initial kinetic energy, but यहाँ पे लॉस है, मतलब क्या होगा कि इनिशियल काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी और फाइनल काइनेटिक एनर्जी थोड़ी कम मिलेगी हमें। तो यहाँ पे के आई माइनस के एफ लिख सकते हैं, इनिशियल माइनस फाइनल करेंगे क्योंकि इनिशियल की वैल्यू ज़्यादा होगी। ओके, तो के आई क्या है, half M one U one square minus K F क्या है, तो half M one plus M two into V square. ठीक है ना, इनिशियल काइनेटिक एनर्जी मतलब इनिशियली तो एक ही ऑब्जेक्ट मूविंग था और फाइनल काइनेटिक एनर्जी में दोनों ऑब्जेक्ट एक सिंगल ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव करते थे और एक ही वेलोसिटी से आगे बढ़ते थे। ठीक है, चलो तो फिर यहाँ पे मैं लिखता हूँ M half M one U one square minus, <clears throat> यहाँ पे क्या करेंगे तो समझो ये जो वेलोसिटी का फॉर्मूला है v का, वो फॉर्मूला हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन। तो यहाँ पे हाफ तो है ही, M one plus M two भी है और वी स्क्वायर की जगह पे ये पूरा जो है उसका स्क्वायर करेंगे, मतलब ऊपर आएगा M one square divide by M one plus M two whole square और यहाँ पे you one square भी आएगा। अब देखो M one plus M two whole square नीचे है, उसमें से एक M one plus M two और ये पूरा M one plus M two cancel out हुआ। यहाँ पे आपको इन ब्रैकेट लिख देना है फ्रॉम इक्वेशन वन। अब कॉमन क्या निकल रहा है देखो, तो half M one U one square पूरा कॉमन निकल रहा है, यहाँ पे बचेगा वन और यहाँ पे बचेगा M one divide by M one plus M two. ठीक है, तो ये हो गई इनिशियल काइनेटिक एनर्जी और उसमें से या आप इतना बोल सकते हो कि इतना लॉस हो रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा half M one U one square, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करो तो M one plus M two minus M one divide by M one plus M two.
ठीक है, तो यहाँ पे M one M one cancel out और आंसर आएगा हाफ। फिर यहाँ पे मैं मास को कंबाइन कर देता हूँ, साथ में ले लेता हूँ M one M two divide by M one plus M two into U one square. तो ये चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, या तो आप बोल सकते हो loss in kinetic energy, kinetic energy कितनी लॉस्ट हुई ये हमें यहाँ से पता चलेगा। ठीक है, तो कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन के लिए आपको इतना याद रखना है। ऐसा लगे तो यही वीडियो फिर से रिपीट कर दो और एक एक स्टेप अच्छे से समझो। ठीक है, और नोट्स में कॉपी कर लो, नोट्स बना लो, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे इलास्टिक कोलिजन। ओके, अब स्टार्ट करते हैं इलास्टिक कोलिजन। इलास्टिक कोलिजन में आप दोनों लॉ अप्लाई कर सकते हो, law of conservation of momentum and law of conservation of energy. ठीक है, तो हम स्टार्ट करेंगे law of conservation of momentum से। देखो यहाँ पे दो मास है, M one and M two, एक मूविंग है you one velocity के साथ, after some time M two के साथ कोलाइड होगा और आफ्टर कोलिजन ये सिचुएशन है। ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ये बिफोर कोलिजन है और यहाँ पे लिख सकते हैं आफ्टर कोलिजन। ठीक है, सेम वे यहाँ पे भी ये बिफोर है और ये आफ्टर है। ठीक है, चलो तो सबसे पहला लॉ कौन सा अप्लाई करेंगे हम, law of conservation of momentum. चलो law of conservation of momentum में क्या रहेगा, टोटल इनिशियल मोमेंटम मतलब M one U one plus zero equal to total final momentum मतलब M one V one plus M two V two. क्योंकि देखो अभी दोनों ऑब्जेक्ट अलग-अलग मूव कर रहे हैं अलग-अलग वेलोसिटीज़ के साथ। ठीक है, तो हमें वेलोसिटी we one और we to के लिए फॉर्मूला निकालना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन में एम वन वाला टर्म है उसको अलग ले लेते हैं, तो अंदर क्या बचेगा U one minus V one equal to क्या करेंगे एम टू we to, इसको नाम दे देते हैं इक्वेशन वन। डेरिवेशन थोड़ा इजी रहे इसीलिए, क्योंकि आपको टेक्स्ट बुक में पूरा डेरिवेशन नहीं दिया है और वहाँ पे लिखा हुआ है कि सिर्फ ये दो इक्वेशन को सॉल्व करने से आपका आंसर आ जाएगा, बट एग्जाम में आपको सॉल्यूशन पूरा करके दिखाना पड़ेगा।
ठीक है। <clears throat> अभी जो, अ, हाल ही में एग्जाम हुई थी उसमें बहुत सारे स्टूडेंट्स ने ये किया हुआ था, after solving this two this two equations you will get the answer, but वो टेक्स्ट बुक में लिखा हुआ है, आपको तो सॉल्व करना है। आप ऐसा नहीं लिख सकते कि ये सॉल्यूशन करने के बाद आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो पूरा सॉल्यूशन हम यहाँ पे करेंगे। चलो अभी कौन सा लॉ हम अप्लाई कर सकते हैं, तो law of conservation of kinetic energy, law of conservation of kinetic energy. चलो इनिशियल काइनेटिक एनर्जी में क्या आएगा, half M one U one square plus zero, क्योंकि दूसरा जो ऑब्जेक्ट है वो रेस्ट में है, उसकी अभी काइनेटिक एनर्जी है zero, equal to half M one V one square plus half M two V two square. अब देखो सभी में से वन बाई टू कॉमन निकल के कैंसिल आउट। जो एम वन वाला टर्म है उसको एक तरफ लेके आते हैं, तो एम वन कॉमन निकलेगा, अंदर बचेगा U one square minus V one square, ये वाला टर्म इधर लेके आएंगे तो माइनस होगा, और एम वन कॉमन निकलेगा, U one square minus V one square बचेगा, ठीक है। और एक तरफ रहेगा M two V two square. Okay, तो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, देखो एम वन इंटू यहाँ पे U one minus V one, U, U one plus V one कर सकते हैं, ठीक है ना। X square minus Y square होता तो हम क्या करते हैं, in bracket x minus Y और सेकेंड ब्रैकेट में एक्स प्लस वाई, और यहाँ पे M two V two square. चलो अभी आपको पता चला होगा कि हमने यहाँ पे एम वन अलग क्यों लिया था, क्योंकि देखो यहाँ पे आ गया M one into U one minus V one है, तो हम क्या लिख सकते हैं एम टू we to. तो यहाँ पे सेम मिल गया हमें M one into U one minus V one, तो उसकी जगह पे हम लिख सकते हैं M two V two into U one plus V one equal to M two into V two square. कहाँ से लिया हमने ये, तो फ्रॉम इक्वेशन वन। ये भी आपको एग्जाम में लिखना पड़ेगा कि आप कौन सा इक्वेशन कहाँ से ले रहे हो, ठीक है। अब देखो दोनों तरफ, दोनों तरफ M two M two cancel out होगा, एक एक we to cancel out होगा, तो आपको we to है वो मिल जाएगा U one plus V one, V two मिलेगा आपको U one plus V one, ठीक है। जो टेक्स्ट बुक है उसमें ये जो साइन है ना वी वन you one ये सब थोड़ा अलग लिया हुआ है, तो वो अच्छे से आप एक बार देख लेना। यहाँ पे we to की जगह पे लिखा है सेकंड ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी मतलब we to F, यहाँ पे you one की जगह पे लिखा है फर्स्ट ऑब्जेक्ट की इनिशियल वेलोसिटी मतलब V one I plus V one F मतलब फर्स्ट ऑब्जेक्ट की फाइनल वेलोसिटी। हमने क्या किया है, इनिशियल वेलोसिटीज़ को यू और फाइनल वेलोसिटीज़ को वी से डिनोट कर दिया है, ठीक है। तो बाकी इक्वेशन सेम है।
चलो v two equal to u one plus v one मिल गया। ओके देखो अभी भी काम पूरा नहीं हुआ है, अभी हमें क्या करना है, तो ये जो v one and v two velocity है वो अलग निकालनी है। तो कोई भी एक इक्वेशन में हम वैल्यू रख देंगे। सपोज मैं we one की वैल्यू रख देता हूँ, सॉरी we to की वैल्यू है वो इक्वेशन वन में रख देता हूँ। तो यहाँ पे फिर से मैं स्टार्ट करूँगा फ्रॉम इक्वेशन वन। चलो अभी इक्वेशन वन क्या था वो हम पूरा कॉपी करके लाते ताकि ताकि आपको पता चले कि यहाँ पे क्या चेंज किया है हमने, ठीक है। चलो ये हमारा इक्वेशन वन है। अब इसमें we to की जगह पे हमें रख देना है u one plus v one, तो यहाँ पे आएगा u one plus v one, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बनेगा m one u one minus m one v one equal to m two u one plus m two v one. अब we one वाला पार्ट हम एक तरफ लेके जाते हैं तो we one common निकाल लो, अंदर आ जाएगा m one plus m two. Same way u one वाला पार्ट एक तरफ लेके जाते हैं, you one common निकाल लेंगे तो अंदर आ जाएगा m one minus m two. देखो ये जो पार्ट है आपको यहाँ पे दिख रहा है और ये पार्ट दोनों में you one common है, तो हमने ये जो टर्म है उसको लेफ्ट हैंड साइड ले लिया, तो you one common निकल गया और ये एम वन पॉजिटिव है, ये एम टू उधर जाके बन गया नेगेटिव, इसलिए आ गया m one minus m two. Same way यहाँ पे देखो, यहाँ पे और यहाँ पे we one common, तो ये टर्म को हमने राइट हैंड साइड ले लिया, इसलिए ये जो नेगेटिव था वो बन गया पॉजिटिव, इसलिए अंदर आया m one plus m two, ठीक है। चलो यहाँ पे हमें we one का फॉर्मूला फाइनल मिल गया m one minus m two divide by m one plus m two into u one, ठीक है। चलो अभी we to का फॉर्मूला भी तो हमें चाहिए, तो यहाँ पे एक इक्वेशन वन था, ये इक्वेशन को हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू। अभी इक्वेशन टू में वैल्यू रख देंगे, तो यहाँ पे लिख देते हैं फ्रॉम इक्वेशन टू। अब इक्वेशन टू में क्या चेंजेस करने हैं, तो we one की वैल्यू डालनी है सिर्फ। तो v two equal to u one plus v one था, उसमें we one की जगह पे क्या डाल देंगे, m one minus m two divide by m one plus m two into u one. अब देखो यहाँ पे you one common, अंदर one plus m one minus m two Divide by m one plus m two. Okay, तो you one यहाँ पे m one plus m two, देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर रहे हैं यहाँ पे, तो you one common निकाला था हमने। Okay, m one plus m two plus m one minus m two divide by m one plus m two, cross multiply करके डिनोमीटर में वही टर्म हमने रख दी है। अभी देखो m two m two cancel out और m one plus m one ऊपर हो जाएगा टू एम वन, तो यहाँ पे मैं पहले लिख देता हूँ two m one divide by m one plus m two into u one. ये मुझे वेलोसिटी मिली v one, sorry v two, v one already हमें पहले मिल चुकी है। क्लियर? तो ये जो फाइनल इक्वेशन है उसको हम नाम दे देते हैं यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री, और ये जो फाइनल इक्वेशन मिला इक्वेशन नंबर फोर। ओके, चलो यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। अभी दो केस है जो हमें यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं केस वन। केस वन में देखो, if the two masses are equal, if two masses are equal मतलब if m one equal to m two, दोनों मास इक्वल है तो फर्स्ट में क्या होगा, देखो यहाँ पे दोनों इक्वल तो एम वन और एम टू है वो, अ, कैंसिल आउट हो जाएंगे, तो आंसर आएगा ज़ीरो, इसलिए we one मुझे मिलेगा ज़ीरो। यहाँ पे ये केस में we one मुझे मिलेगा ज़ीरो। अब देखो we one अगर ज़ीरो मिला तो ये ज़ीरो हो गया, तो v two equal to u one मिलेगा, तो hence v two equal to u one. अब ये जो पहली इंफॉर्मेशन है वो हमें कौन से इक्वेशन से मिली, तो फ्रॉम इक्वेशन थ्री। और ये जो सेकेंड इंफॉर्मेशन है वो हमें कहाँ से मिली, तो फ्रॉम इक्वेशन टू। इक्वेशन टू था यहाँ पे देखो, हाँ इक्वेशन फोर से भी लिख सकते हो, क्योंकि यहाँ पे देखो m one equal to m two होगा तो ऊपर भी टू एम नीचे भी two m, cancel out, v two equal to u one हो जाएगा। तो यहाँ पे इक्वेशन फोर भी लिख सकते हो आप, ठीक है। चलो ये केस वन हो गया। अगर दोनों का मास सेम है तो दोनों की वेलोसिटी है वो इंटरचेंज हो जाएगी, मतलब फर्स्ट ऑब्जेक्ट है वो मूविंग था वो रेस्ट में आ गया और सेकेंड ऑब्जेक्ट जो रेस्ट में था वो मूव होने लगा। अभी बात करते हैं केस टू की। केस टू में क्या है देखो, तो केस टू में एक स्टेटमेंट है if one If one mass dominates, मतलब एक मास की वैल्यू दूसरे मास के कंपैरिजन में बहुत ही ज़्यादा है तो फॉर एग्जांपल एम टू अगर आपको greater than greater than M one दिया हुआ है तो मतलब ये जो सेकेंड मास है, सेकेंड मास है वो एज इट इज़ आपको उतना ही दिया हुआ है, तो मतलब बहुत ज़्यादा दिया है, सपोज ये थाउजेंड किलोग्राम है और ये वन किलोग्राम है, तो ऐसी सिचुएशन में हम ये वन किलोग्राम मास को इग्नोर कर सकते हैं एडिशन सब्ट्रैक्शन जहाँ पे है वहाँ पे, ठीक है। तो फिर आपको दोनों की फाइनल वेलोसिटी क्या मिलेगी, तो v one equal to आपको मिल जाएगा you one. देखो एम टू अगर बहुत बड़ा है तो we one का फॉर्मूला देखो, ठीक है, और एम टू की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा है, तो समझो कि ये एम वन एम वन आप इग्नोर कर सकते हो, इतना पार्ट गया, minus M two divide by plus M two मतलब माइनस वन रहेगा, तो वी वन इक्वल टू आपको मिलेगा minus U one. Minus U one क्यों? क्योंकि वो हैवी ऑब्जेक्ट के साथ टकरा के वापस आएगा तो ऑपोजिट वेलोसिटी है इसलिए नेगेटिव आएगा। और we to, we to आपको फिर से ज़ीरो मिलेगा क्योंकि इतना हैवी ऑब्जेक्ट है कि उसकी वेलोसिटी चेंज नहीं होगी, वो इनिशियली रेस्ट में था, फाइनल भी रेस्ट में रहेगा, ठीक है। चलो, तो ऐसा यहाँ पे टेक्निकली देखा जाए तो क्यों आंसर आया, क्योंकि यहाँ पे एम टू नीचे है, तो ये अगर बहुत बड़ी वैल्यू है तो ये पूरी वैल्यू ज़ीरो के नज़दीक चली जाएगी, और ज़ीरो के नज़दीक चली गई तो इनका मल्टीप्लिकेशन भी ज़ीरो के नज़दीक, मतलब ये पूरी value nearly equal to zero हो जाएगी। एग्जैक्ट ज़ीरो नहीं बोल सकते हम, यहाँ पे नियरली इक्वल टू भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिखना है एग्जैक्ट ज़ीरो नहीं but nearly equal to zero, और ऊपर भी आप लिख सकते हो नियरली इक्वल टू, क्योंकि वेलोसिटी में थोड़ा बहुत चेंज आएगा बट उतना चेंज हम इग्नोर कर सकते हैं, इसलिए लिखेंगे nearly equal to, exact equal to नहीं है इसलिए। ओके, चलो, तो यहाँ पे collision in one dimension finish हुआ, ठीक है।